दोस्तों JRB solution में आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, हम जैसा कि रीजनिंग का टॉपिक कर रहे थे तो उसमें हम देख लेते हैं आज त्रिभुज, जो क्विज टेबल में त्रिभुज कैसे निकालते हैं। त्रिभुज हो, इससे रिलेटेड और कोई भी आकृति हो आपके पास आ जाती है क्वेश्चन में, तो उनको कैसे डिफाइन करते हैं, उनको कैसे सॉल्व किया जाता है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन की ओर। दोस्तों हमें इसमें क्या दिख रहा है? हमें दिख रहा है तीन चार आठ। तो इसमें ये त्रिभुज है, तो त्रिभुज की ये भुजाएँ। दोस्तों हमें इनमें कोई एक ऐसा संबंध बताना है जो इस केंद्र की आकृति को सेटिस्फाई करे, या फिर इस केंद्र से इन तीनों को कोई सेटिस्फाई करे। कोई ऐसा संबंध जो वही संबंध द्वितीय आकृति में व्यवस्थित हो जाए, कोई ऐसा संबंध हमें बताना है यहाँ पर। दोस्तों यदि हम इसमें क्या करें कि यदि इनका इंटू करें, इनमें मल्टीप्लाई करें, तो आठ तिया क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। आठ तिया हो जाएगा, ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा दोस्तों, और इंटू कर देंगे फोर का, तो ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट। हमें तो दिख रहा है अंदर की फोर्टी एट है। अब हम क्या कर सकते हैं, या तो इससे इनका जो संबंध है, रिलेशन है, वो निकाल लो, या फिर इन तीनों का जो रिलेशन है इससे वो निकाल लो। हमें सिर्फ इन क्वेश्चन में यही देखना है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, यदि 98 में 2 का मल्टीप्लाई करते हैं, यदि 98 में 2 का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या बचेगा, 48 बचेगा कि नहीं बचेगा दोस्तों, 48 आ जाएगा। तो हमें जो व्यवस्था यहाँ पर है वही व्यवस्था यहाँ पर भी दर्शाना है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इन तीनों का, इन तीनों में आपस में गुणा कर लेंगे। क्या आ जाएगा तो दोस्तों, यहाँ से पाँच सात पैंतीस आ जाएगा, और पैंतीस इंटू ए हो जाएगा दो, तो क्या हो जाएगा, पैंतीस दूनी सत्तर। और दोस्तों अब हम क्या करेंगे इससे, जैसा कि हमने यहाँ पे डिवाइड किया था दो से, तो यहाँ पर भी यदि हम दो से डिवाइड कर देंगे तो दोस्तों हमारा आंसर है जो यहाँ पे आ जाएगा, कितना आ जाएगा इसमें, थर्टी फाइव। तो दोस्तों हमारा आंसर ही आ गया। तो दोस्तों ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा है, थर्टी फाइव। सेकेंड ऑप्शन सही है हमारा। दोस्तों इस एक बात और मैं कहना चाहूँगा, वही बात मैं फिर से दोहराना चाहूँगा कि ये क्विज टेबल सिर्फ रिलेशन से बनते हैं, एक दूसरे का रिलेशन देखना पड़ता है, हमें यहाँ पर कोई फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले दोस्तों एक बात और देख लेते हैं कि ये क्वेश्चन आरआरबी 2004 में आया हुआ है। तो आप बैंक के हिसाब से देख, सॉरी रेलवे के हिसाब से देख सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं आपके पास।
दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सात तीन आकृतियाँ दी होंगे, दी गई हैं। तो यदि आपको तीन आकृतियाँ दी गई हो तो इनमें हम किस प्रकार करेंगे? सात, पाँच, छः, पाँच, इक्कीस, तेरह और इक्कीस, सात। अब यहाँ पर तो हमें पता नहीं क्या आएगा। तो दोस्तों, हम देखते हैं कि ये एक कॉलम में है, ऊपर वाले कॉलम में है, अकेले नीचे है, तो ये भी नीचे है और यहाँ से हमें निकालना है। यदि हमें इसका और इसका रिलेशन पता चल जाए, यदि हमें इसमें भी इसका और इसका रिलेशन पता चल जाए तो हमें ये आकृति निकल आएगी। इसमें भी अलग से एक आकृति दी हुई है और इसका और इसका रिलेशन यदि हमें पता चल जाए तो ये निकल जाएगी। कैसे निकल जाएगी? यदि इसका और इसका रिलेशन पता चल जाए तो ये निकल जाएगी, इसका और इसका रिलेशन निकल पता चल जाए तो हम ये वाली आकृति निकल जाएगी। ऐसे ही इसमें होगा। दोस्तों, यदि हम इसका और क्योंकि चूंकि हमें ये वाली आकृति निकालनी है तो हम क्या करेंगे, इसका और इसका रिलेशन देखेंगे। तो यहाँ से देखते हैं कि क्या है इसका और इसका रिलेशन। तो दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। और यदि सात और पाँच करते तो हमारा प्लस में क्या आता है दोस्तों, बारह आता है। अब बारह और यहाँ पर कितना है दोस्तों, छः। यदि हम इसका डिवाइड करेंगे दो से तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, छः। यानी ये जो नीचे आकृति है ये इन दोनों को प्लस करके डिवाइड करने से आ रहा है। अब हम यही फॉर्मूला यहाँ पर अपनाएंगे, यही जो तरीका है यहाँ पर भी अपनाएंगे। तो ये तरीका कैसे आ रहा है कि दोनों को यानी पाँच प्लस इक्कीस, पाँच प्लस इक्कीस करके और यहाँ पर कितना आएगा, इक्कीस और पाँच छब्बीस अपॉन में टू। तो यहाँ पे आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, इसका डिवाइड करेंगे तो ये कट जाएंगे तेरह से, तो यहाँ पर भी तेरह आ गए। अब हम यही फॉर्मूला यहाँ पर जो विधि है हमारी वो यहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों कि 21 प्लस सात, तो 21 प्लस सात, मैंने पहले ही कहा था कि इन तीनों का रिलेशन देखना है कि क्या रिलेशन है। तो हमें इसका चूंकि निकालना था इसलिए हमने इनका नहीं देखा, हमने ऊपर वालों का दो का देख लिया है। यदि हम इसका और इसका भी देख लेते तो ये निकालना, ये निकलना चाहिए था, तब हमारा आंसर आता। तो यहाँ पर हम यदि इसका और इसका निकालते तो यहाँ हमारे पास संख्या नहीं थी, इसलिए हम इसका और इसका निकालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आएगा, ट्वेंटी वन प्लस सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा twenty eight, twenty eight divide by, sorry यहाँ पे हो जाएगा twenty eight divide by two करेंगे जब हम, तो हमारा आंसर यहाँ पे आना चाहिए फोर्टीन। तो दोस्तों आंसर देख लेते हैं। तो दोस्तों इसी क्रम में देखते हैं आंसर ये है आंसर। तो दोस्तों ये है आंसर, फोर्थ नंबर का हमारा ये आंसर आ गया है और ये S S C nineteen ninety eight में आया हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो रहा ये स्क्रीन पर। अब इसमें हमें क्या संबंध दर्शाना है, तो दोस्तों इसमें हम देखेंगे कि सबसे पहले तो देखेंगे कि हमें वो कौन सी संख्या ज्ञात करनी है जो क्वेश्चन बता रहा है। तो हमें बीच वाली संख्या ज्ञात करनी है। तो दोस्तों इसमें भी हम रिलेशन देखेंगे, तो यदि हम इसमें, इसमें और इसमें रिलेशन देखेंगे तो ये निकल आएगा, और इसमें, इसमें, इसमें रिलेशन देखेंगे तो इसको निकलना चाहिए। लेकिन चूंकि हमें दोस्तों बीच में संख्या निकालनी है, बीच वाली संख्या को, तो हम इस संख्या को नहीं लेंगे। फिर हम क्या करेंगे दोस्तों, हम इन तीनों संख्याओं को लेंगे। यदि इस प्रकार का क्वेश्चन आपके पास आ जाए एग्जाम में तो आप करना इन तीनों एग्जाम, बीच वाली संख्या जिस संख्या को निकालना है उस स्थिति को, उस बिंदु को हम छोड़ देंगे, इस बिंदु को हम छोड़ देंगे, 20 और 19 दोनों में छोड़ देंगे। अब हम क्या देखेंगे इसमें, इसमें, इसमें और इसमें रिलेशन देखेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या रिलेशन देखेंगे, जोड़ते हैं। अब जोड़ने से क्या आता है, तो 8 और इसमें क्या करेंगे हम, फाइव प्लस आठ प्लस सेवन। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, ये हमारे पास क्या निकलेगा, 5 और 8 13 और 7 20। तो दोस्तों हमारी बीच वाली संख्या निकल आई। यदि हमें यहाँ पर जोड़ने में नहीं निकलती तो हम कोई और फॉर्मूला देखते या फिर कुछ और जोड़ना घटाना या फिर गुणा भाग इसमें कुछ और करके देखते। अब हमारी चूंकि यहाँ पर प्लस करने से निकल आई है तो हम आगे बढ़ते हैं, इसमें देख लेते हैं, इसमें क्या है, 5 6 5 और 8। तो दोस्तों इसमें क्या है, 6 और 5 11 और 8 19। तो दोस्तों इसमें भी निकल आई। तो इसी प्रकार हमारी जब दो में निकल आई है तो हमारा आंसर थर्ड में निकलेगा ही निकलेगा। कुछ क्वेश्चन आते हैं जिसमें थर्ड में बाई चांस कभी कुछ और इफेक्ट होता है या फिर कहीं कहीं घटाना भी पड़ता है, तो वो क्वेश्चन के हिसाब से उसका आंसर भी दिया रहता है, तो हम क्वेश्चन के हिसाब से उसका आंसर निकाल सकते हैं। इस क्वेश्चन में वैसा नहीं है, जब आएगा मैं आपको बताऊंगा वैसा। यहाँ पर क्या है, 10 और एक 11 और 2 13। तो दोस्तों हमारा सही आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ, यहाँ के लिए क्या आएगा, 10 प्लस 2 प्लस 1, तो हमारा आंसर आ गया है यहाँ पे तेरह। इन तीनों को जोड़कर हमारा आ रहा है तेरह। तो हमारा वही आंसर होगा, चूँकि हमने यहाँ पर देखा कि इन तीनों को जोड़ने पर उन्नीस निकला, इन तीनों को जोड़ने पर बीस निकला तो यहाँ पर भी इन तीनों को जोड़ने पर तेरह निकलेगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? तेरह। तो दोस्तों इस एक देख लेते हैं हमारा आंसर कहाँ पर है। तो ये रहा फ़र्स्ट वाला क्वेश्चन। आई होप दोस्तों आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी और आज के क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। तो दोस्तों क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना दोस्तों कि आज की क्लास कैसी लगी आपको। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for the watch.